Welcome guys, welcome back to your own channel Options Guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। आज हर जगह मार्केट में ब्लड बाथ देखने को मिला, बहुत ही मेजर फॉल आया, काइंड ऑफ क्रैश भी आप इसे कह सकते हैं। स्पेशली स्मॉल कैप में तो बहुत ही मेजर फॉल देखने को मिला है। एंड कल हमने यही तो बात की थी, कई लोगों को डाउट था। कल की वीडियो में मैंने बहुत क्लियरली आपको क्लैरिफाई किया था कि हम मार्केट में अब बुलिश नहीं हैं। कई लोगों को डाउट था कि यहाँ से और बुल रन दिख रहा है हमें। हमने सिंपली बताया था कि हमारा पोजिशनल टारगेट आ चुका है। इनफैक्ट ये भी कहा था कि अपनी पोजिशनल लॉन्ग्स और बुलिश एंट्री यहाँ पे बुक कर लो, हमारा टारगेट आ चुका है। अब फ्रेश बुल रन तब स्टार्ट होगा जब एक ब्रेकआउट मिलेगा, तब एक नई एंट्री बनाएंगे। अभी कोई बुलिश एंट्री नहीं है, अभी तो प्रॉफिट बुक करना है, टारगेट आ चुका है। बहुत सिंपली कल की वीडियो में पोजिशनल चार्ट दिखा के आपको समझाया था। नॉर्मली हम वीकडेज में पोजिशनल चार्ट नहीं देखते हैं, लेकिन कल स्पेसिफिकली आपको दिखाया था क्योंकि आपके माइंड से ये डाउट निकल जाए कि आप पोजिशनली अभी भी हम बुलिश है। तो वो चीज़ क्लैरिफाई हुई। तो पोजिशनल लॉन्ग्स हमारी तरफ से कोई भी नहीं थे मार्केट में। और उसके बाद जो इंट्राडे सेटअप था उसने भी मैजिकली वर्क किया। डिटेल में इंट्राडे मार्केट भी डिस्कस करेंगे एंड कल निफ्टी की एक्सपायरी है उसकी भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले डेली अगर आप बेस्ट पॉसिबल एनालिसिस मिस नहीं करना चाहते तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इससे बेटर लेवल्स और एनालिसिस आपको गारंटीड नहीं मिल सकता। ये मोर देन थ्री ईयर्स से हम प्रूव कर रहे हैं, आज भी वही देखने को मिला। अब लेवल्स का मैजिक देखिए, क्या सेटअप था हमारा, क्या हमारी डिस्कशन थी और क्या हुआ मार्केट में। अब देखिए BankNIFTY में मॉर्निंग में मार्केट आराम से हमारी रेंज में वर्क कर रही है। पहली कैंडल का टॉप कहाँ लगता है? फोर्टी सेवन फोर थर्टी, ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल था। मैंने आपको टेलीग्राम पे भी अपडेट किया था। मॉर्निंग में वहाँ से फॉल आता है, सपोर्ट लेती है मार्केट फोर्टी सेवन टू फिफ्टी पे, ये हमारा सपोर्ट लेवल था। फिर इस सपोर्ट से बाउंस आता है, फिर मार्केट कहाँ रेजिस्टेंस फेस करती है? फोर्टी सेवन फोर थर्टी पे। तो आप मॉर्निंग में देखो मार्केट परफेक्टली हमारे लेवल्स की रेंज में काम कर रही है, किसी भी साइड ब्रेक नहीं किया है तो कोई ट्रेंडिंग मूव का ट्रेड तो अभी तक नहीं मिला है। लेकिन यहाँ पे क्या आज के आप पूरे दिन के डे हाई से फॉल कैच कर सकते थे? बिल्कुल कर सकते थे, क्योंकि जो डे हाई बना है ना आज, वहाँ लेवल भी था और साथ साथ सुपर ट्रेंड की मैजिकल रेजिस्टेंस थी। मैं आपको इतने टाइम से बता रहा हूँ कि ये एक मैजिकल टूल है जो फ्री में अवेलेबल है, यूज़ करो। ऐसा और कोई इंडिकेटर नहीं है जो इसको मैच कर सके। सुपर ट्रेंड बेस्ट इंडिकेटर है जो आपको यूज़ करना चाहिए। और आज भी आप ये पूरा फॉल कैच कर सकते थे इस इंडिकेटर से। बिल्कुल टॉप यहीं पे लगता है, लेवल्स पे तो मार्केट काम कर ही रही है, लेकिन सुपर ट्रेंड मैजिकली देखो पूरे दिन का टॉप एग्जैक्टली सुपर ट्रेंड पे, फिर वहां से फॉल और सुपर ट्रेंड से आपने ट्रेड बना लिया, बहुत अच्छी चीज़ है। अदरवाइज उसके बाद फिर हमें एक ट्रेड का मौका मिलता है, क्योंकि अभी तक हम इस रेंज में हैं, रेंज को ब्रेक नहीं कर रहे। कल आपने देखा था रेंज को जब ब्रेक किया था बहुत बड़ी कैंडल्स थी, ट्रेड बनाने का मौका नहीं मिला। लेकिन आज ये हमने लेवल ब्रेक किया, ये हमारी कंफर्मेशन कैंडल, फिर मार्केट लेवल पे जाके रिट्रेस भी करती है। और अब तो क्लियर है ना दूसरी डिस्कशन ये थी कि अगर ये लेवल लोअर साइड ब्रेक होगा तो ट्रेंडिंग फॉल आएगा मार्केट में, और वही ट्रेंडिंग फॉल आया है। देखो आप गजब का फॉल, और डी एंड में फिर सुपर ट्रेंड से फॉल आया है, तो मैजिकल दिन था। इससे परफेक्ट सेटअप पॉसिबल नहीं है। दोनों जो लेवल्स बताए थे सपोर्ट और रेजिस्टेंस, दोनों लेवल्स ने अपना काम किया। जब सपोर्ट ब्रेक हुआ तो मार्केट में ट्रेंडिंग फॉल आया, सुपर ट्रेंड से दो बार मार्केट में टॉप बना और वहां से फॉल आया, यहाँ मॉर्निंग में भी और यहाँ डे एंड में भी। सो इससे परफेक्ट सेटअप पॉसिबल नहीं था। अगर कोई आफ्टर मार्केट भी इससे बेटर लेवल्स और सेटअप दे देना, मैं मान जाऊंगा, क्योंकि इससे बेटर सेटअप मिल नहीं सकता। और ये एक दिन पहले हमने आपको सब कुछ लॉजिक रीजन के साथ समझाया था, और देख लो आपके सामने है। बस वही कहानी है, ट्रस्ट एंड ट्रेड। अगर आपने ट्रस्ट किया होगा सेटअप पे तो जैकपॉट रिटर्न्स बने हैं यार आज, क्योंकि हर चीज ने काम किया है, लेवल्स ने भी, सुपर ट्रेंड ने भी। ये बात हुई बैंक निफ्टी की। निफ्टी में क्या, निफ्टी में मैंने आपको इंट्राडे अपडेट क्या किया था, देखो निफ्टी में भी ओपनिंग गैप अप हुई ट्वेंटी टू फोर थर्टी रेजिस्टेंस पे, ठीक है, कोई ट्रेड नहीं बन रहा अभी तक, रेड कैंडल्स है, मार्केट रेजिस्टेंस से फॉल कर रही है। फिर यहाँ पे सुपर ट्रेंड सेल साइन दे देता है, लेकिन सुपर ट्रेंड से हमारा ट्रेड नहीं था। हमारा ट्रेड जो लेवल हमने कल डिस्कस किया था वो क्या था, ट्वेंटी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड, ठीक है। लेकिन इंट्राडे में पहली बार हमने देखा मार्केट को ट्वेंटी टू थाउजेंड टू सिक्सटी पे सपोर्ट लेते हुए, यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया, वहां से बाउंस आया, तो ये डे लो बना, ठीक है। मॉर्निंग में मार्केट यहाँ डे लो बनाती है। और अगर हम कल की मार्केट भी देखेंगे, कल का डे लो भी ट्वेंटी टू थाउजेंड टू सिक्सटी पे ही बना था। तो ये एक हमने न्यू लेवल आपको इंट्राडे अपडेट किया था कि आपको फॉल के लिए पुट्स में एंट्री तब करनी है जब ये सपोर्ट ब्रेक हो जाएगा। बार बार मार्केट इस लेवल पे सपोर्ट ले रही है, जब ये सपोर्ट ब्रेक होगा तब आपको फॉल के लिए पुट्स में एंट्री करनी है। सिंपल हमारी डिस्कशन थी, टेलीग्राम पे भी मैंने अपडेट किया था। नॉर्मली जो कल की वीडियो में डिस्कशन थी उससे ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड से डिस्कशन थी, लेकिन एक न्यू लेवल दिख रहा था बनता हुआ, तो वो मैंने आपको अपडेट किया। जब ये लेवल ब्रेक हुआ कंफर्मेशन के साथ, उसके बाद देखो अगर किसी ने ये फॉल कैच किया होगा, जैकपॉट फॉल था। टारगेट्स क्या थे, ट्वेंटी टू थाउजेंड टू हंड्रेड पहला टारगेट था, बहुत ईजिली आ गया, यहाँ कंफर्मेशन मिली, उसके बाद एक कैंडल में हमारा टारगेट आ गया। उसके बाद नेक्स्ट टारगेट था ट्वेंटी टू वन वन फाइव, यहाँ देखो मार्केट ने टारगेट पे टाइम भी स्पेंड किया, ऐसा नहीं कि सिर्फ फॉल आया तो लेवल पे काम ही नहीं किया, नहीं, लेवल पे काम भी हुआ है, थोड़ा बहुत सपोर्ट लिया, फिर लेवल ब्रेक किया, लेवल पे रिट्रेस किया। यहाँ से जब फॉल आया तो डे लो कहाँ बना है, नेक्स्ट टारगेट क्या था, ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड, और आप देख लो ऑलमोस्ट यही आज का डे लो था। तो मैजिकल मूव्स आए हैं, मैजिकल फॉल आप कैच कर सकते थे। बैंक निफ्टी में तो मैजिकल दिन था ही, लेकिन निफ्टी में भी बहुत क्लियर कहा था ना यार, ट्वेंटी टू थाउजेंड टू सिक्सटी अगर लोअर साइड ब्रेक होगा तो मार्केट में फॉल आएगा, और जब ये ब्रेक हुआ कंफर्मेशन के साथ तो वो फॉल देखने को मिला। बस वही कहानी है, ट्रस्ट इन ट्रेड। मार्केट ने लेवल को ब्रेक कर दिया तो अब रिवर्सल ट्राई मत करो, मार्केट डायरेक्शन बता रही है, उस डायरेक्शन को फॉलो करो।
बस इतनी कहानी है। क्या आप इतने फॉल के बाद ये मान सकते हो कि हाँ भाई लेवल ब्रेक हुआ है तो मार्केट में फर्दर फॉल भी आएगा, तो आप इस ट्रेड में एंट्री कर सकते हो। लेकिन अगर आप रैंडम ट्रेडिंग करते हो तो आप हर जगह आज बाउंस के लिए ट्राई करते और उसमें सिर्फ और सिर्फ आपके आज एसएल जाते, प्रॉफिट आप नहीं बना सकते थे। प्रॉफिट आज सिर्फ तभी बना अगर आपने फॉल के लिए ट्रेड्स बनाए, और मैजिकल फॉल सुपर ट्रेंड से भी आया, लेवल से भी आया। एंड बार बार यही कहता हूँ कि हमसे बेटर लेवल्स और एनालिसिस आपको नहीं मिल सकता। आज भी वही प्रूव हुआ। लेकिन आज का दिन हो चुका है, आगे क्या वो डिस्कस करते हैं। कैसा आपका दिन रहा जरूर कमेंट्स में बताएं, क्योंकि एज पर सेटअप बहुत अच्छा रहा होगा। चलिए आज की मार्केट हो चुकी है, कल की अब डिस्कशन करते हैं। पहले निफ्टी की बात करते हैं जिसकी एक्सपायरी है। क्या करना है निफ्टी में, कैसे ट्रेड्स बन सकते हैं, क्या लेवल्स हैं, ध्यान से समझिए। कल है एक्सपायरी तो हम फिफ्टीज़ के लेवल यूज़ करते हैं। पहली चीज़, अभी मार्केट में रेजिस्टेंस है ट्वेंटी टू थाउजेंड लेवल, भाई थाउजेंड का मल्टीपल है, साइकोलॉजिकल लेवल भी है, तो क्लियरली ये हमारा पहला रेजिस्टेंस लेवल है। इस लेवल को अपसाइड ब्रेक करेंगे तो फिर निफ्टी में रैली आएगी। और कल टारगेट्स ये वाले लेवल्स काम नहीं करेंगे, कल आएंगे फिफ्टीज़ के लेवल काम, यानी ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टी पहला लेवल, उसके बाद twenty two thousand one hundred, twenty two thousand one fifty, twenty two thousand two hundred. Simply trailing stop loss use करके आपको पूरी रैली को कैच करना है अगर ट्वेंटी टू थाउजेंड को मार्केट अपसाइड ब्रेक करती है। और डाउन साइड इमीडिएट सपोर्ट क्या है, ट्वेंटी वन नाइन फिफ्टी। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो भाई ये जो वीकनेस आ रही है ये वीकनेस और बड़ी होगी और मार्केट में फर्दर फॉल आएगा। Targets twenty one nine hundred, twenty one eight fifty and twenty one eight hundred level every fifties पे लेवल है। सेम वही चीज़ है जो हम एक्सपायरी में यूज़ करते हैं, फिफ्टीज़ के लेवल यूज़ करते हैं। और बहुत सिंपल है, कहीं भी मार्केट ओपन होना उसके नियर बाय के फिफ्टीज़ के लेवल देख लो। मान लो ओपनिंग हो जाती है ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव पे, तो इसके नीचे फिफ्टीज़ का लेवल क्या है ट्वेंटी टू थाउजेंड, और इसके अबाव फिफ्टीज़ का लेवल क्या है ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टी। इन दोनों के मिड में जहां ओपनिंग हो उसके बाद देखो क्या अपसाइड लेवल को मार्केट ब्रेक कर रही है तो मार्केट बुलिश है, मार्केट में रैली आएगी। और अगर लोअर साइड लेवल को मार्केट में ब्रेक किया तो मार्केट नेगेटिव है और मार्केट में फॉल आएगा। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको यूज करना ही है क्योंकि टारगेट छोटे जरूर दिख रहे हैं लेकिन ट्रेल करके आप बड़ा प्रॉफिट कैच कर सकते हो इन टारगेट से। सेटअप बहुत सिंपल है, जहां ओपनिंग हो उसके नियर बाय के फिफ्टीज़ के लेवल देखो और फिर उसके अकॉर्डिंग ट्रेड्स बनेंगे। सिंपल क्राइटेरिया है। और पोजिशनली तो मैंने बता ही दिया था, दोबारा एक बार चार्ट दिखा देता हूँ जिन लोगों को पोजिशनल में डाउट रह गया था या मिस कर दिया आपने वीडियो, दोबारा देख लो। मैं मैं यहाँ तक बुलिश था मार्केट में, यहाँ मेरा टारगेट आ गया। क्या टारगेट था? ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर सेवेंटी। यहाँ मेरा टारगेट आ गया था। यहाँ मैंने कहा था कि अपना प्रॉफिट बुक कर लो। अब हमें नई पोजीशंस तब बनानी है लॉन्ग साइड और बुलिश साइड जब ये लेवल ब्रेक होगा। अभी अपना प्रॉफिट यहाँ बुक करना है। रेजिस्टेंस से क्या होता है, मार्केट में फॉल आता है और वही फॉल देखने को मिल रहा है। तो परफेक्ट सेटअप था पोजिशनली भी और इंट्राडे तो लेवल्स काम कर ही रहे हैं तो वही लेवल्स आपको यूज़ करने हैं, ठीक है। तो बहुत ही परफेक्टली मार्केट हमारे पोजिशनल सेटअप पे भी काम कर रही है और इंट्राडे सेटअप पे भी काम कर रही है। चलिए निफ्टी की हमने चार्ट्स पे तो बात कर ली, ऑप्शन चेन डाटा में निफ्टी में क्या पता लग रहा है एक बार वो भी देखते हैं। तो ये है हमारी निफ्टी की ऑप्शन चेन।
अभी सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ पे है वो देखते हैं। 22,000 पे आप देखो काफ़ी ज़्यादा हुआ ही है, वन लाख टेन थाउजेंड हुआ है put side, call side one lakh sixty three thousand, तो गैप बहुत बड़ा है। तो 22,000 अभी as per option chain resistance है, जब ये रेजिस्टेंस ब्रेक होगी तो निफ्टी में रैली आएगी। ऑप्शन चेन तो ये चीज़ बता रही है, रेजिस्टेंस पता लग गई। सपोर्ट का है, सपोर्ट है 21,900 पे, 98,000 हुआ ये put side, call side 30,000, तो यहाँ भी डिसेंट गैप है ऑलमोस्ट 68, 67,000 का, तो इसलिए सपोर्ट 21,900 है। बड़ा फॉल तब आएगा जब ये सपोर्ट ब्रेक होगा। एज पर ऑप्शन चेन ये दो मेजर लेवल्स है कल के लिए, जब ये लेवल्स ब्रेक होंगे तो मार्केट में बड़ा ट्रेंडिंग मूव आएगा। होप क्लियर है सेटअप, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। निफ्टी की बात हो गई, अब BankNifty भी देख लेते हैं, जिसमें आज तो मैजिकली मार्केट ने सेटअप पे काम किया, लेकिन कल क्या करना है भाई, क्या लेवल्स काम आएंगे, कैसे ट्रेड्स बनेंगे वो समझते हैं। सिंपल है, अगर मार्केट को बुलिश होना है तो भाई सुपर ट्रेंड को ब्रेक करेगी मार्केट, तब मेरे लिए मार्केट बुलिश होगी, तब आपको रैली के लिए ट्रेड्स बनाने हैं। सुपर ट्रेंड का लेवल ऑलमोस्ट है 47,100, तो कल BankNifty में मुझे देखना है कि जब 47,100 अपसाइड ब्रेक होगा तो BankNifty में लिए बुलिश होगा। टारगेट पहला 47,250, उसके बाद 47,430 एंड उसके बाद 47,680 लेवल। सिंपल क्लियर सेटअप है। बुलिश होना है अगर BankNifty को तो भाई सुपर ट्रेंड में जो सेल साइन चल रहा है ना, पूरा दिन जो सेल साइन था, इसे बाय साइन करना पड़ेगा। ये जो रेड लाइन है ना, ये ग्रीन होनी चाहिए, तब BankNifty में लिए बुलिश होगा कल, और तब आपको बुलिश एंट्रीज बनानी है, कॉल में एंट्री बनानी है जब 47,100 अपसाइड ब्रेक होगा। डाउन साइड की बात करें तो लेवल्स क्या है देख लेते हैं एक बार। डाउन साइड भी, डाउन साइड मेरा सपोर्ट है 46,750, उसके बाद 46,500 एंड 46,350। सिंपल है, ये सपोर्ट है अभी, आज वैसे टेस्ट नहीं हुआ है लेकिन अभी भी सपोर्ट है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो BankNifty में फर्दर वीकनेस आएगी, तब आपको बेयरिश ट्रेड्स बनाने हैं, फॉल के लिए ट्रेड्स बनाने हैं और टारगेट 46,500 एंड 46,350, यानी दो लेवल्स हैं हमारे पास। अपसाइड 47,100, ये अपसाइड ब्रेक होगा तो रैली आएगी, बुलिश मार्केट होगी, और 46,750 लोअर साइड सपोर्ट, ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो फॉल आएगा और मार्केट नेगेटिव होगी। इतना सिंपल सेटअप है। फर्दर लेवल्स मैंने आपको बताई दिए जो आपके टारगेट्स होंगे। देखो सिंपल ज़रूर है सेटअप, लेकिन मैजिकली काम करता है। यूज़ करो और मैजिक देखो। इससे परफेक्ट सेटअप नहीं मिल सकता, ना इससे बेटर लेवल्स मिलेंगे, ना इतना सिंपली आपको सब कुछ एक्सप्लेन कोई करेगा। सुपर ट्रेंड मैं डेली बताता हूँ, यूज़ करो। आपने देखा ना आज कितना मैजिकली काम किया है उसने। यूज़ करो डेली, लेवल्स भी काम करते हैं, सुपर ट्रेंड भी काम करता है, बट जो चीज़ मार्केट बताए ना वो चीज़ करनी है। अगर मार्केट सपोर्ट को ब्रेक कर रही है तो ट्रस्ट करके फॉल के लिए ट्रेड बनाओ। ये नहीं कि रिवर्सल ट्राई करते रहो, मैं रैंडमली कोई ट्रेड लेते रहो, किसी दिन तुक्का लग जाएगा, लेकिन हर बार नहीं होगा, मैक्सिमम टाइम आप लॉस करोगे। तो इन चीज़ों का ध्यान रखो, सेटअप को फॉलो करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या आपने सेटअप फॉलो किया आज, ज़रूर कमेंट्स में बताएं। ओवरऑल कैसा आपका दिन रहा ये भी ज़रूर बताएं। और ऐसी मार्केट में प्रॉब्लम पता है क्या है, देखो आज फॉल तो बहुत बड़ा है, सेटअप ने भी बहुत अच्छे से काम किया है, लेकिन लोगों में दिक्कत है कि कितना बड़ा फॉल कैच कर लेंगे। मान लो यहाँ तक फॉल कैच कर लिया, फिर यहाँ जैसे ग्रीन कैंडल्स बनी, फिर यहाँ से बुलिश एंट्री बना ली, यहाँ जैसे ग्रीन कैंडल बनी फिर बुलिश एंट्री बना ली, वो पूरा फॉल नहीं कैच कर पाते। वो कहीं ना कहीं मिड में ये ट्राई करते हैं कि भाई यहाँ से बाउंस बैक आ जाएगा, इतना बड़ा फॉल आ गया, यहाँ से बाउंस बैक आ जाएगा, यहाँ से रैली के लिए ट्राई करो, और वहीं पे वो ट्रैप हो जाते हैं और वहीं फिर उन्हें लॉस होता है। तो क्या आपके साथ भी आज ऐसा हुआ? क्या आपने रेंडमली कहीं पे रिवर्सल ट्राई किया? अगर किया है तो कमेंट में ज़रूर लिखें और अपनी नोटबुक में भी ज़रूर लिखें ताकि आप आगे ये गलती ना करें। हाँ, मार्केट आपको खुद साइन दे कि हाँ बुलिश एंट्री बनानी तो बनाओ, लेकिन आज ऐसा कोई साइन नहीं था। ये अगर आपने ट्रेड बनाया बुलिश तो वो आज सिर्फ और सिर्फ रैंडम ट्रेड था। तो अपनी गलतियों को नोट डाउन करें ताकि आप उन्हें रिपीट ना करें। इसके अलावा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।